नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल गरुड धर्मार्थ पर दोस्तों, अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं, तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें दोस्तों, पच्चीस फरवरी फालगुन मास प्रतिपदा तिथी रविवार की रात, सोने से पहले थोड़े से गुड का वह उपाए जिसने भी कर लिया, वो हो जाएगा धनवान, उसकी अगली साथ पुष्टों तक होगी, धन की बरसात, गुड का वह उपाए जो केवल उपाय कर लिया, जो हम आपको बताने जा रहे हैं, तो ना केवल अपने जीवन में हर तरह की मुक्ती मिल जाएगी, बलकि इन उपायों को करने के पश्चाद, आप खुद देखेंगे कैसे, आपके जीवन में धन चारों दिशाओं से खींचा हुआ चला आएगा, हमारे घ घर में कई होती है, जो नकारात्मकता को दूर करने में हमारी मदद करती है, और घर में पॉजिटिव शक्तियों का वास लाती है, ऐसा समझा आता है, कि घर में रखी चीजें नकारात्मक दूर करने में मदद करती है, और पूरे जीवन में का कारक बनती है, ऐसी ही चीज मे इसे एक चीज है गुड़। आपको बता दूँ दोस्तों, गुड़ हमारे भारतिये किच्चन का एक मुख्य हिस्सा होती है। गर धन और धान से संपन्न बनाते हैं। आप जानकार वाकई हैरान हो जाएंगे कि गुड़ जो है, आपके जीवन को पूरी तरह से बदल करके रख सकता है। ये ऐसी चीज है जो हर किच्चन में आराम से मिल जाता है। मगर ये केवल खाने के ही काम नहीं आता है, बलकि कई और भी फायदों के लिए उपाय किया जाता है, जो घर को सम्रिद्ध से जोड़ देता है। इसलिए आज हम आपको जो उपाय बताने जा रहे हैं। दोस्तों, मानिए इस आपको गुड़ खाने की कोई जरूरत नहीं है, बलकि कुछ गुड़ के टुकड़े आपको हमारे वीडियो में बताय हुए उपायों को सही तरीके से आप कर लीजिए। ना केवल आपके जीवन से हर तरह की परेशानी चली जाएगी, बलकि अपने जीवन में आप सुख सम्रिद्ध आते हुए देखेंगे। हो सकता है आपको ये सारे उपाय अंधविश्वास की ब अरपित जरूर ही करते थे क्योंकि आपके घर के बड़े बुजर्ग हो गए या पुराने लोग हो गए। उनकी यह बात पता है दोस्तों कि भगवान सूर्य देव जी को यदि जल भर अरपित कर दिया जाए तो उनकी वह कृपा मिलती कि जिसके जीवन से हर तरह की समस्या खत्म हो जाती है किन्तों दोस्तों आपको यह बात नहीं पता होगी कि आखिर सूर्य देव जी को जल अरपित कैसे किया जाता है जल में क्या डाल कर अरपित की जाती है जिससे जीवन से की समस्या खत्म हो जाए वह सारी जानकारी आपको आज के इस वीडियो में हम बताने गुड के वह उपाए हम बताएंगे, जो आपने रविवार के दिन दो, चार, पांच, छे मिनिट निकाल करके कर लिए, तो ना आपके जीवन हर दो आग से आपको मुक्ति मिल जाएगी, बलकि सूरिदेव जी कृपा से आपके तारे, आपके ग्रह, आपके रहू, आपके केत आपका साथ देंगे, आपके जीवन में भी लेंगे, उस निर्ने से आपको फाइदा पहूंचेगा, और आप अपने जीवन में बहुत उन्नती करेंगे, आपके जीवन में धन की वर्शा होगी, इसी लिए यदि आप भी चाहते हैं कि सूरिदेव जी की कृपा आप पर औ और पूरे विश्वास के साथ, पहले तो आप इस वीडियो को कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, जैसूरिदेव जी की, देखिए दोस्तों, जितने भी हम उपाय बताने जा रहे हैं, ये ऐसे सठीक उपाय हैं, जिन उपायों में आपका केवल 5-6 मिनिट के दिन खत्म होगा, और इन उपायों आने के पश्चात, आप जीवन में खुद ही एक चमतकारी बदला देखेंगे, इसलिए सारे उपायों को कहीं पर लिख लीजिए, इन उपायों की महूर्त तो क्या है, वह भी लिख लीजिए, सबसे पहले जो उपाय है, वह एक उपा की बरकत रुख गई है, उन्नती रुख गई है, आप इसको लेकर के परेशान है, तो इसकी मुख्य वज़ा है, क्या हो सकती है, इसकी मुख्य वज़ा है, कि आपके मंगल दोश है, शनी दोश मान लीजिए, आपकी कुंडली में सूर्य है, या हो सकता है कि आपकी कुंडल तो दोस्तों, हर तरह के दोश के आपको अलग-अलग उपाय करने की जरूरत नहीं है. यह उपाय लगातार ग्यारह रविवार कर लीजिए. ग्यारह रविवार के पश्चाद आप खुद की जीवन में जो भी आपका दोश है, वह खत्म हो जाएगा. अब जिस कार्य को भी श उने के पश्चाद एक तामवेक. गंगा जल किसी पूजा घर में दस बारह रूपय का मिल जाता है, तो गंगा जल के पश्चाद उसमें आप 21 चावल के दाने डालने हैं. थोड़ी सी कुम-कुम है. कुम-कुम का मतलब होता है, जो आप लोग लगाते हैं, उसमें कुम- पूजा घर में बड़े आराम से मिल जाती है कुम-कुम थोड़ा सा एक चुटकी के लाल गुलाब डाल दीजिए और थोड़ी सी गुड की धेली डाल दीजिए सुबह नहा लिया, आपने धो लिया सफेद वस्तर का धारण कर लीजिए अपनी घर की छट पर आजाईए अब आपको यही पानी जो आपने जिसमें आपने चावल है ये आपको सूर्य देव जी को चड़ाना है अब सूर्य देव जी को आप ये अर्पित करें तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि जो पानी रहा है उसकी गिरती हुई धार से ही आपको सूर्य देव जी को देखना है और सूर्य नमक का जाप करते रहना है जितनी पानी या उपाए आप ग्यारह रविवार कर दो दोस्तों आपके जीवन में कैसा भी दोश मंगल दोश शनी दोश, सूर्य दोश, चंदर नीच, राशी पर हो उसका प्रभाव ना हो जाएगा खत्म तो हो के माह जो आज का नहीं बलकि पुरातन काल के काम महा उपाए है तो इस तुरंत ही वीडियो लाइक कर दें और कमेंट बॉक्स में जय सूर्य देव लिखना मत भूलियेगा दूसरा उपाए है नौकरी हासिल का महा उपाए आप ये रहे हैं कि आपसे कमजोर मनुष्य नौकरी लग गई है और आप वहीं के वहीं बैठे हुए हैं आपकी नौकरी नहीं लग पा रही और आप इस चीज करके बड़ा ही तंग आ चुके हैं बड़ा परेशान हो गए हैं तो आपको क्या करना है देखिए 11 रविवार आपको ये है जो आपको हम बताने जा रहे हैं और आपकी मनशाही नौकरी आपको मिल चाहे प्राइवेट नौकरी हो या सरकारी नौकरी कुल मिलाकर आपके आपको एक नौकरी मिलेगी ही मिलेगी क्या करना है आप सभी रविवार को उससे पहले नहा लीजिए धो लीजिए आप लोग ज्यादा जल भी चाहे तो भगवान सूर्य जी को चढ़ा सकते हैं या जो अभी हमने आपको जो मिश्रन बताये थे चावल, गंगा, जल और गुड के उस तरीके से भी आपको चढ़ा सकते हैं भगवान को जल चढ़ाने के पश्चात एक सौ ग्राम, पांच सौ ग्राम जैसी आपकी हो थोड़ा सा गुड ले किसी भी मंदिर में जाकर के दान कर दीजिए ये उपाय के पश्चात सूर्यदेव जी की वो कृपा आपको मिलेगी कि जो में जो आपकी बाधाएं आ रही थी वो बाधाएं खत्म हो जाएंगे और सूर्यदेव जी के आशिरवात से आपकी मनचाही नौकरी आपको मिल जाएगी दोस्तों इसको अपने जीवन में हर तरह के दो से बच सकते हैं तीसरा उपाय जो हम आपको बताने हैं दोस्तों वह है बाधाओं पानी से मुक्ति का उपाय दोस्तों एक बात का ध्यान रखिएगा यदि आप छोटे-छोटे काम करते हैं आप देख रहे हैं उसमें लगातार बाधाएं हो रही हैं आप कुछ बड़ा करने जा रहे हैं तो वह बाधाओं की वजह से हो ही नहीं पाता तो आपको क्या करना है कोई भी दिन हो रविवार, सोमवार, शुकरवार कि अपने दाएं सेब में रख दीजिएगा और फिर अपने काम के लिए जाएगा मान की नहीं, आपके पास पानी बैग में रख लीजिएगा अपने साथ जोड ऐसा गुड समझा जाता है गुड साथ में रखने से आपके उपर जो यानि दोश बाधाएं होता है वो गुड सुख लेता है और आप आपके कार्य में सफल हो जाते हैं अच्छा दोस्तों, आपके जीवन दुर्भाग्य एकदम आपके पीछे ही पड़ गया है आप इस चीज़ को लेकर के बड़ा ही परेशान है तो पांच रविवार ये उपाए कर लीजिए जो हम आपको बताने जा रहे हैं आपका सौभाग्य ये उपाए है और ये आप घर के बुजर्ग भी ये उपाए जानते देखिए एक गाए जो होती है उसमें 33 कोटी देवी देवताओं का वास होता है गाए के गोबर में मां लक्ष्मी जी का वास होता है गाए की सींके में भगवान भोलेनात का होता है मतलब गाए जो है वो ऐसी हमारी मां नहीं कही गई है दोस्तों गाए को मां कहने की कई वजह है तो यदि आप लगातार पांच रविवार अपने घर ग्यारह रोटी बनवा कर कि उस पे थोड़ी सी गुड की ढेली रखकर कि किसी भी गाए को खिला देते हैं जो आपके घर के पास टहलती रहती है दोस्तों आपका भाग्य सौ भाग्य में बदल जाएगा क्योंकि यहाँ पर आपको तैन-तीस कोटी देवी देवता के साथ महादेव माता लक्ष्मी जी, माता गंगा जी का मिलेगा और आप जीवन में अपने भाग्य से मुक्त हो जाएंगे जो उपाए हम आपको बताने जा रहे हैं यह उपाए थोड़ा ध्यान सुनिएगा यह बहुत ही साधारण उपाए है दोस्तों यदि आप चाहते हैं कि आपके जीवन से धन संबंधित परेशानियों से आपको मुक्ती मिल जाए तो क्या करना चाहिए देखिए लोगों को रविवार के दिन रविवार का दिन क्योंकि सूर्य देव जी का दिन होता है इस दिन यदि आप लोग एक कंबल हो गया या कोई ऐसी चीज हो गई जिससे किसी गरीब की सके उसमें थोड़ा सा रख करके दान कर दीजिए कंबल हो, कपड़ा हो गया, चत्तरी हो गई ऐसी जिससे किसी भी मनुष्य का मदद हो सके या चावल ही हो गया कि इसमें थोड़ा सा गुड रख करके किसी भी मनुष्य को जो मंदिर के बाहर बैठे भिखशुक होते हैं उनको दान कर दें तो इससे आपको सूर्य देव जी की असीम कृपा हासिल होती है और दोस्तों, आपके जीवन में जो भी फिजुल खर्ची है वो भी फिजुल खर्ची रुक जाती है आप जो परेशानियां हो और दिक्कत है वो हमेशा के लिए खत्म हो जाती है यदि नौकरी और मैं बार-बार मिल रही असफलता से परेशान है तो इस दिन और चावल का उपाय करने से कोई खास लाब होगा गुड और चावल को मिश्रित करके रविवार के दिन इसे बहते हुए जल में प्रवाह कर दें ऐसा से मन चाही नौकरी मिलती है है और कारोबार में भी तरक्की होती है मैं सूर्य की स्थिति यदि शुभ नहीं हो तो मनुष्य के बने-बनाए काम भी अकसर बिगड जाते हैं ऐसे लोग रहते हैं इससे बचने के लिए एक दिन मचलियों को आठे की गोलियां बना कर खिलानी चाहिए ऐसा करने कुंडली में सूर्य की स्थिति मजबूत होती है और रही परेशानियां दूर होती है कुंडली में सूर्य ग्रह कमजोर होता है पुत्र पिता के संबंध बिगड जाते हैं इसके लिए रविवार के दिन सूर्य देव की पूजा जरूर करनी चाहिए सूर्य मंत्र का जाप करते हुए प्रतिदिन भगवान सूर्य देव को ब्रह्मा मुहूर्थ में देने से खास लाब मिलता है रवि दिन गुड गेहूं मसूर की दाल का दान जरूर करना चाहिए पूजा पर सूर्य यंत्र की स्थापना करें और प्रति दिन उसकी विधिवत पूजा करें ऐसा सूर्य की खास कृपा होती है हर कार्य में सफलता मिलती है यदि आप हर दिन सूर्य देव की उपासना नहीं करते हैं तो भी रविवार के दिन सूर्य देव की पूजा जरूर करें रदय स्तोत्र का पाठ करने से सूर्य देव प्रसन्न होते हैं और भक्तों की मुश्किलें दूर करते हैं माता लक्ष्मी दोस्तों, हम लोग अक्सर खाना थोड़ा ज्यादा ही बनाते हैं और फिर कुछ खाना बच भी जाता है सबजी या ग्रेवी अक्सर खत्म हो जाती हैं रसोई घर में खाना बनाते समय इधर उधर जैसे बाल में या मुह पर हाथ लगाती है और फिर बगैर हाथ धोए बिना हाथों को साफ किया खाना बनाती है तो ऐसे में खाना दूशित हो जाता है इस तरह का खाना खाने पर घर परिवार में बिमारी आती है माता अन्नपूर्णा जी नाराज हो जाती है ऐसे घरों में दरिदृता का वास हो जाता है ऐसे घर रहने वाले व्यक्ती काम्याभी हासिल नहीं कर पाते और राहु केतु का भी बुरा प्रभाव पढ़ता है इसी लिए गलती कभी भी नहीं करनी ही चाहिए सदैव स्वच्छ हाथों से ही खाना बनाना चाहिए ऐसा करना माता अन्नपूर्णा को अतिप्रसन करती है दोस्तों नंबर दो शास्त्र में बताया गया है जहां पर महिलाएं भोजन बनाती है वह स्थान स्वच्छ ना हो तो राहु केतु का बुरा प्रभाव पढ़ता ही है साथ ही क्षण भी रुष्ट हो जाते है ऐसे घरों में कमाने वाले व्यक्ति पर बुरा असर होता है पूरा हर निर्धनता का शिकार होता चला जाता है इसी लिए घर सदैव साफ सुत्रा रखना चाहिए और गंगा जल से छिड़काव जरूर करना चाहिए ऐसा करने से माता अन्नपूर्णा आकरशित होती है और आपको आपके हर कार्य में कामयाबी मिलेगी साथ ही उसके परिवार के हर सदस्य को उनके काम में कामयाबी मिलती है इससे परिवार में तनाव बढ़ता है और जगड़े आदी होने लगते हैं ऐसे में रसोई घर में एक या दो से ज्यादा चाकू छुरी नहीं रखनी चाहिए ऐसे जिसका आप उपाय नहीं करते हैं परंतु आपने अब तक रसोई घर में उसे रखा हुआ है तो ऐसे ही बेकार परिधारदार वस्तूओं को तुरंत ही बाहर कर देना क्योंकि ऐसी चीजें घर में रखने से नकारात्मक्ता आकरशित होती है इससे काफी बुरा प्रभाव पड़ता है नमबर चार रसोई घर के सामने जूते, चप्पल, ज़ाडू, पोचा कभी भी नहीं रखना चाहिए इससे माता अन्रपूर्णा नाराज होती है और पूरे घर को गरीभी का सामना करना पड़ता है इसे पाप भी समझा जाता है इसी लिए आपको कभी भी चप्पल, जूते या ज़ाडू, पोचा घर के सामने नहीं रखनी चाहिए क्योंकि इससे घोर अनर्थ हो सकता है और माता नाराज हो सकती है नमबर पांच रसोई घर में खाना बनाते समय में महिलाओं को भोजन जूठा नहीं करना चाहिए ऐसा करने माँ अन्नपूर्णा जी का पूर्ण अपमान होता है इससे घर में दरिद्रता का वास हो जाता है और माता लक्षमी घर से रूट कर चली जाती है बहुत सी महिलाओं खाना बनाते समय खाने में नमक या मसाले चेक करने के लिए भी खाने लगती है ऐसा नहीं करना शुबता का खयाल रखें और खाना बनाते समय पूरे खाने को कभी भी जूठा ना करें क्योंकि ऐसे में उनका अपमान समझा जाता है घर की सुख शान्ती भंग हो जाती है इसी लिए यदि आप खाना बनाएं तो सबसे पहले आप खाने को थोड़ा कहीं पर चढ़ा दें थोड़ा सा किसी को खिला दें तब भी आप भोजन चट सकते हैं नमबर च्छ यदि बार-बार आपके भोजन में बाल निकल आते हैं इसे आप मामूली ना समझे ऐसा समझा जाता है कि खाने में बार-बार बाल आना राहू केतु का बुरा प्रभाव होता है ऐसा घर सदैव निधन का निधन ही रहता है खाने में कभी भी बाल नहीं आना चाहिए क्योंकि यह मां अन्न पूर्णा का सबसे बड़ा अपमान समझा जाता है यह घोर अनर्थ समझा जाता है ऐसे में शुद्धता भी भंग हो जाती है और परिवार को भयंग कर बीमारियों का सामना करना पड़ सकता है यह भूल कर भी ना और खाना बनाते समय सदैव औरतों को अपने बाल बांध कर ही खाना बनाना चाहिए दोस्त वास्तु शास्त्र के अनुसार कुछ वस्तुएं ऐसी है जो रसोई घर में बिलकुल भी नहीं रखनी चाहिए इन्हें रखने से परेशानियों में व्रिद्ध भी होने लगती है नंबर एक शीशा घर को सुन्दर रखने के लिए कुछ लोग किच्चन में शीशा लगा देते हैं परंतु शास्त्र की माने तो रसोई घर में शीशे का उपाय नहीं करना चाहिए ऐसा इसलिए कि क्योंकि किच्चन में चूलहा अगनी देव का सूचक समझा जाता है यदि शीशे में अगनी का प्रतिविम दिख जाता है तो घर में अशुब समझा जाता है इसके कारण घर में कलह कलेश बढ़ाने लगते हैं इसी के साथ साथ घर की आर्थिक स्थिती भी बिगड़ने लगती है तो यह गलती ना करें नंबर दो गुंथा हुआ आटा कई बार महिलाएं किच्चन में रोटी बनाने को गुंथा हुआ आटा या बचा हुआ आटा फ्रिज में छोड़ देती है और सुभे उसी का उपाय रोटी बनाने के लिए करती है वास्तु के अनुसार यह सही नहीं होता रसोई घर में घुंथा हुआ आटा रखने से शनी और राहु का नकारात्मक प्रभाव पढ़ने लगता है इसी का से जीवन में अनेक तरह की समस्याएं होने लगती है कई के बरतन उपाय होते हैं तूटे हुए बरतन ना रखें रसोई घर में कुछ बरतन ज्यादा उपाय होने के पश्चाद तूट जाते हैं परंतु कई बार कुछ हद तक तूटे हुए बरतन का उपाय करते ही रहते हैं। वास्तु के मुताबिक ये नहीं समझा जाता। रसोई घर में कभी भी तूटे फूटे बरतनों का उपाय नहीं करना चाहिए। इससे परिवार के सदस्यों के बीच मतभेद में वृद्ध होने लगती है। चलिए, अब करते हैं कि बांसी रोटी खाना आपके लिए कैसा है दोस्तों। खाना भी बांसी हो जाता है तो हम उसे फेंक देते हैं। शायद आपने कभी भी नहीं सोचा होगा कि बांसी खाना भी आपके लिए अच्छा हो सकता है। ऐसे में जाने बांसी रोटी आपके स्वास्थ्य और भाग्य पर क्या असर डालती है, जिसे जानकर आप चौँक जाएंगे। दोस्तों, आपको बता दें कि बांसी रोटी पाचन तंत्र के लिए चमतकार से कम नहीं है, बांसी रोटी तन को दुरुस्त बनाती है, रोटी में फाइबर की प्रचुर मात्रा पाई जाती है, खाने में फाइबर की अधिक मात्रा पाचन में सहायता करती है, बांसी रोट परन्तु जब तक भोजन खाने लायक है, खराब ना हुआ हो तो उसे कभी फेंकना नहीं चाहिए, क्योंकि यह भोजन का अपमान है। ऐसे में जो व्यक्ति बांसी भोजन को फेंकता नहीं है और उसे ग्रहन करके सम्मान देता है, तो ऐसे मा अन्न पूर्णा सदैव प्रसन रहती है। परन्तु इसमें एक बात का ध्यान देना बहुत ही आवश्यक है। बांसी रोटी को जब भी आप खाएं या छोटे बच्चों को दें, तो पहले आप उसे चेक जरूर कर लें। यदि बांसी रोटी में से रेशियो निकल रही है, तो आपके बच्चे की जान जा सकती है। या आप बीमार भी पढ़ सकते हैं। बांसी रोटी भले ही किसी चमतकार से कम न हो, परन्तु लंबे समय तक बांसी रोटी घर में रखना घर के समान, इसी लिए रेशियो वाली रोटी कभी भी न खाए। अब दोस्तों, आपको पूझ गुरुजी द्वारा बताया गया उपाय बताने जा रहे हैं। प्रभावशाली चमतकारिक उपाय है, जो कि आपकी किस्मत को चमका देंगे। आपको लाब शुरू करते हैं। दोस्तों, परंपरा में गाय, गंगा और गायतरी का बहुत ज्यादा धार्मिक महत्व है। मानिता है, गौ माता के शरीर पर तैंटीस कोटी देवी देवताओं का वास होता है। गौ माता की पूझा करने वाले जातक पर इन सभी देवताओं की कृपा बरस्ती है। गौ से और भोजन कर पूर्व गौ माता को इस रोटी को खिलाएं। यदि संभव हो तो काली गाय को खिलाएं। ये भी काली गाय ना मिले तो सफेद गाय को भी आप खिला सकते हैं। आपको बता दें कि गाय को आप भी रोटी बनाएं। प्रति दिन गाय को यदि आपने रोटी तो कोशिश करें कि उस रोटी को आप तुरंत ही गाय को दे दें। यदि आप उस रोटी को रख देंगे और उस रोटी को अगले दिन देंगे तो वह रोटी बासी मानी जाएगी। इसलिए कोशिश करें गाय को रोजाना ताजी रोटी बना कर खिलाएं और रोटी को बिलकुल ना रखें। उसी रोटी गाय को ना दें और साथ ही साथ सड़ी गली चीजें गाय को नहीं खिलानी चाहिए। ग्यारह लोहियां बना कर उनके उपर हल्दी लगाएं। इसके बाद को खिलाएं। हर एक लोह को खिलाते समय गाय के सींगों पर आप हाथ फेरें। पीट पर हाथ फेरें। मस्तक पर हाथ फेरें। माता गाय के अब चर्णों का स्पर्श करें। दोस्तों ऐसा करने से आपके समस्त काम बनने लगेंगे। जो दो का समय चल रहा है। वे भी खत्म। आपके जीवन में खुशियां ही खुशियां होंगी। और एक बार आप बार गाय की परिक्रमा भी कर लें। तो आपके सम सुखी रोटी ना खिलाए। सुखी का मतलब गाय को रोटी खिलाए, उस पर कुछ ना कुछ रख कर खिलाए। हल्दी रख ले, गुड रख ले। मिश्री घी या जो भी रख ले मतलब खाली नहीं है। करने मातर से आपके जीवन के सभी दुख, दर्द समाप्त हो जाएं इस से किसी को भी पितरदोश से मुक्ती चाहिए, तो गाय को रोटी दीजिए। काम में बार-बार बाधाएं आती हैं और संतान सुख में कठिनाई आती है। धन संबंधी परेशानियां होती हैं, इसमें बहुत दूर तक पितरगण यदी नाराज हो, तो इस तरह की चीज आधी को भोजन कराएं। इस से आपके जीवन के बहुत सारे पितरगण, पितरदोश तो दूर होते ही हैं, बाकी भी बाधाएं दूर होती हैं। विश्नु पुरान के तीसरे अंश में बताया गया है, बारहवें अध्याय में, कि कोई भूखा व्यक्ती द्वार पर यदी आ जाए, तो उसे भरपेट रोटी जरूर खिलानी चाहिए, इससे नारायन होते हैं, अन धन की कमी नहीं होती है, मनुष्य को परलोग का सुख मिलता है, दोस्तों, रोटी से भूख नहीं मिटाती, हमारे सोय हुए भाग्य को भी जगाती है, किन्तु बहुत से लोग रोट लोटी का उपाय बताऊंगी, जिससे आप किसी से भी बात मनवा सकते हैं, जिससे तंत्र आप भाशा में वशिकरन भी कहते हैं, और ये बहुत ही आसान होता है, कोई भी गलत नहीं होता है, बस इसमें ये बात करते हैं, कि किस तरह से आप सही तरीके से अपने पती या पतन जो रूट गए हैं मान नहीं रहे हैं, इस तरह से आप उनको बना करके वापस ला सकते हैं, सबसे पहले ग्रह दोशों की बात करेंगे, तो शनी, राहू और केतू को पाप ग्रह कहते हैं, और इनकी दशा से प्रायहा हर तीसरा व्यक्ति पीडित है, और इन तीनों अशुब फलदाई ग्रहों को एक साथ यदि आप बना करके चलना चाहते हैं, तो सबसे आसान तरीका है, रोटी में सरसों तेल लगा कर काले कुत्ते को शनिवार के दिन खिलाईए, रोज खिला सकते हैं, तो बहुत ही अच्छा है, काले कुत्ते हैं तो दो रंग का या दूसरे आपके जीवन से दूर होती हैं, नजर दोश हो, किसी ने कुछ किया, धरा हो, किसी ने बांध दिया हो, भूत प्रेत आदिका साया पड़ा हो, जो भी मानते हैं, ये अननैचरल चीजों में, वो सभी को ग्रह से संबंधित समझा जाता है, और कुत्ते को भी क्या मानते हैं, हम केतु ग्रह से संबंधित होता है, इस कारण यदि आप कुत्ते को रोटी खिलाते हैं, तो आपके ये सभी तरह के ग्रह दोश दूर करने में सहायक समझा गया है, आप देखते होंगे, घर में जबी भी छोटा बच्चा रोता है, और आपको लगता है कि उसको नजर लग ठीक से खाना नहीं खा रहा है, तो भी आपको रोटी का उपाय करना चाहिए, कहते हैं कि एक रोटी ले लीजिए और उस पर एक गुड का टुकडा रख दीजिए, इससे लपेट के बच्चे के उपर से तीन बार आपको घड़ी की उल्टी दिशा में घुस जाए, और रो उपाय आपको आगे मैं जो बताऊंगी, ये जरूर करना चाहिए, आप देखेंगे किस तरह से ये एक रोटी आपके जीवन से समस्याओं को जड़ से उखाड़ कर भेंकेगा, और ये उपाय आप कैसे करेंगे, कब करना है, ये आपको ध्यान से जरूर सुन लेना है, पूरा या पिसा हुआ चीनी, जो कहते हैं या नॉर्मल चीनी ले, लीजिए, शक्कर, वो छिड़क लीजिए, अब रोटी को दोनों हाथ में लेकर, कुछ मिनिट्स के लिए, आपको अपने घर के इश्ट देव, अपने घर के देवता, जो भी आपको घर में पूचते हैं उनका आपको ध्यान करना चाहिए, सिर्फ मन में नमसकार करें और ध्यान करें कुछ मांगने की, कुछ शिकायत करने की, कोई नेगेटिव बात बोलने की जरूरत नहीं है, क्योंकि शक्ति सब समझते हैं कि आपको क्या चाहिए, अब इस रोटी के बराबर बराबर आपको चार तुकडे कर लेने हैं, और इन चार तुकडों को आपको अलग-अलग जगह पर रखना है, अब पहला तुकडा रोटी का कहां रखेंगे, पहला तुकडा इस एक तुकडे के छोटे-छोटे दो टुकडे कर लीजिए और अपने की छट पर या फ्लैट में रहते हैं, तो अपनी बैलकनी आधी में रख दीजिए, पक्षियों को खाने के लिए रख दीजिए, यदि घर पर नहीं है, तो आप ये व्यापार स्थल पर भी कर सकते हैं, उपाय को, इससे आपके पित्र देव की जागती है, वे आप पर प्रसन्न होते हैं, जो भी कार्य करेंगे, उ इसलिए उनके संतोश के लिए ये आपको करना चाहिए, रोटी का दूसरा टुकड़ा छोटे छोटे टुकड़े करके चीटियों के बिल पर डाल दीजिए, इससे आपकी उन्नती में स्थिरता आनी शुरू हो जाती है,